क्वेशन क्या कहता है क्या कह रहा है कि सबसे छोटी वेलू जो की एक पर्फेक्ट स्कॉयर है और साथ में वो डिविसिबल है 16 से 20 से और 24 से तो वो वेलू पूछ रहा है चार ओप्शन दियो है इसमें से मैं बताना है कौन सा ओप्शन सही है तो सबसे पहले हम क्या करते है कि जो डिवाइजर हमारे पास है 16, 20 और 24 इसका हमें निकाल लेते हैं क्या LC हम निकालने के लिए क्या करेंगे हम इसको सबसे पहले फ्राइम निम्बर 2 से ले जाएंगे डिवाइड करेंगे तो यह कितनी टामस जाएगा 8, 20, 10 टामस 24, 12 टामस फर्दर यह 2 से ही डिवाइड होगा और अब यहां क्या वेलू आने वाली है 4, यहां क्या आएगी 5, यहां क्या आएगी 6 2 से अगर प्रेफराम डिवाइड करते हैं इस वेलू को तो क्या आती है 2 और यहां 5 as it is आजाएगा और यहां 3 आएगा तो जो LCM का जो factors आए इसके वो क्या है 2 into 2 into 2 into 2 into 2 into 5 into 3 ठीक है, हम इसको ऐसे भी लेग सकते है 2 का square into 2 का square into 5 into 3 हमें जो desired value चाहिए जो least value चाहिए वो क्या होनी चाहिए वो एक perfect square भी होने चाहिए perfect square होने के लिए उसके जो सारे factors आ रहे है वो square के form में आने चाहिए ठीक है इसके जो यह 5 है और यह 3 है उसके भी 2 तो मतलब एक 5 और एक 3 और होना चाहिए इस means 5 का भी square होना चाहिए और 3 का भी square होना चाहिए अगर हमें least number वो है और वो साथ में perfect square भी है तो इसलिए तो यह value find out हमें करनी थी जो सबसे smaller है यह इसका product हम find out कर लेंगे तो हमें least value मिल जाएगी जो perfect square है और 16, 20 और 24 से completely divisible है तो यहाँ पर इसको multiply करने एक बाद जो value आती है वो आती है 3600 और आप देख पाएंगे कि 3600 जो है 16 से भी completely divisible है साथ में 20 से भी completely divisible है और 24 से भी completely divisible है तो जो इस question का answer हो है वो है 3600 झाल